Hello friends, all knowledge giver में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप किसी पर अपना इंप्रेशन जमाना चाहते हैं, आप अपने आप को I am the best feel कराना चाहते हैं तो सबसे ज़रूरी है कि आप अपनी पर्सनैलिटी को इम्प्रूव करें, आप अपनी लैंग्वेज को इम्प्रूव करें। आजकल क्या हो रहा है कि इंग्लिश लैंग्वेज बहुत ट्रेंड कर रही है। अगर कोई पर्सन आपसे बात कर रहा है और वो बीच बीच में इंग्लिश के वर्ड्स को बहुत स्मार्टली तरीके से आपसे बोल रहा है तो आप उसकी बात को बहुत ध्यान से सुनेंगे और कहीं ना कहीं आप उसका एक जो पॉजिटिव मैसेज है, जो एक पॉजिटिव पर्सनैलिटी शो करेगा, वो आपके सामने उसकी पॉजिटिव इमेज बन जाएगी। आपको खुद ही लगने लग जाएगा कि उस बंदे को बहुत नॉलेज है। तो आज हम इंग्लिश लैंग्वेज के 10 ऐसे वर्ड्स को यूज़ करेंगे, याद करेंगे, जिन्हें हम जनरली डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। तो वो कौन से वर्ड्स हैं, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वर्ड है हमारा जमाई लेना या उबासी लेना भी इसको बोलते हैं। तो इस, इसको इंग्लिश में बोलते हैं गेप या यॉनिंग भी इसको बोल देते हैं। जमाई लेने को इंग्लिश में बोलते हैं गेप। सेकेंड वर्ड है हमारा छींकना। तो छींकना इंग्लिश में इसको बोलते हैं स्नीज। अगर आप छींक रहे हैं, आप बता रहे हैं कि मैं छींक रही हूँ, तो आप इंग्लिश में इसको बोल सकते हैं I am sneezing now. तो छींक को इंग्लिश में स्नीज बोला जाता है। इसके बाद थर्ड वर्ड है हमारा उंगली चटकाना। बहुत कम लोगों को पता होता है कि उंगली चटकाना, अमूमन इसको नहीं पता होता है लोगों को कि इसकी इंग्लिश एक्चुअली होती क्या है। तो इसकी इंग्लिश होती है क्रैक फिंगर्स। उंगली चटकाना इंग्लिश में बोलते हैं क्रैक फिंगर्स। फोर्थ वर्ड है हमारा चुटकी बजाना। तो चुटकी बजाना इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्नैपिंग द फिंगर. चुटकी बजाने को इंग्लिश में कहते हैं स्नैपिंग द फिंगर फिंगर्स. इसके बाद फिफ्थ वर्ड है बुनना। अगर आप किसी चीज़ को बुन रहे हैं तो आप उसको बोल सकते हैं नाइटिंग। अगर आप स्वेटर बोल रहे हैं तो नाइटिंग द स्वेटर बोल सकते हैं। इसके बाद सिक्स वर्ड है हमारा चाय छानना। चाय छानना को इंग्लिश में कहते हैं सीप द टी. इसको इंग्लिश में सब लोग क्या बोलते हैं? सीप द टी. और ये हर एक की लाइफ से जुड़ा हुआ है चाय छानना वर्ड तो, क्योंकि आप अगर चाय छान रहे हैं तब भी सीप द वर्ड यूज़ कर सकते हैं। आप किसी को चाय चाहिए कि आप प्लीज़ छान कर दे दीजिए मुझे चाय, तो कह सकते हैं can you please sieve the tea for me. तो दोनों तरह हर पर्सन की लाइफ से जुड़ा हुआ है। और इसके बाद सेवेंथ वर्ड है हमारा नाखून चबाना। इसको इंग्लिश में बोलेंगे बाइटिंग नेल्स। नाखून चबाना बोलेंगे इंग्लिश में बाइटिंग नेल्स। तो biting nails is not a good habit, आप बोल सकते हैं नेल्स को चबाना अच्छी हैबिट नहीं है। इसके बाद है हमारा टेंथ, एट्थ वर्ड है हमारा सर खुजाना। अगर आप सिर को खुजा रहे हैं अपने तो उसको क्या बोलेंगे? स्क्रैच हेड। अगर आपसे बाई चांस कोई मिस्टेक हो जाती है, आप कुछ सोच रहे हैं तो सर खुजाने लग जाते हैं ना, तो उसको बोलेंगे स्क्रैच हेड, सर खुजाना। इसके बाद नाइन्थ वर्ड है हमारा गुनगुनाना। देखो सॉन्ग्स को गाते हैं दैट मीन्स सिंगिंग कर रहे हैं, बट अगर हम गुनगुना रहे हैं तो उसको बोलेंगे नेटर। अगर हम किसी चीज़ को, किसी सॉन्ग को या किसी चीज़ को गुनगुना रहे हैं that is called natter.
इसके बाद टेंथ वर्ड है हमारा दिन में दो तीन घंटे सोना। तो आप इसको बोल सकते हैं इंग्लिश में nap two to three hours. अगर आप किसी को बता रहे हैं कि आप दिन में दो तीन घंटे सो रहे हैं, सोए हैं या सो रहे हैं, सोते हैं, तो आप उसको nap two to three hours बोल सकते हैं। तो इसमें आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि आप दिन में सोने की बात कर रहे हैं या रात में सोने की बात कर, कर रहे हैं। आप, आप नैप वर्ड यूज़ कर रहे हैं, दैट दैट मीन्स ऑटोमेटिकली वो बंदा खुद ही समझ जाएगा, अगला पर्सन, कि आप दिन में सोने की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक करके हमें बता सकते हैं, और अगर आपने अभी तक chanal को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पर क्लिक करके आप chanal को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इससे जितने भी नॉलेजफुल वीडियोस इस chanal पे अपडेट होंगे वो आपको तुरंत मिल सकेंगी। Thank you.